नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र तंत्र यंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। कुछ विशेष तिथियों और अवसरों पर ब्रह्मांड में शुभ शक्ति सक्रिय हो जाती है। होलिका दहन का भी एक ऐसा अवसर है जिस दिन भगवान विष्णु की शुभ शक्ति इस पृथ्वी पर सक्रिय हो जाती है। अगर आप इस खास दिन पर कोई खास उपाय करते हैं तो निश्चित रूप से ये कारगर सिद्ध होगा और आपके ज़िंदगी में आप जो चाहते हैं वो आपको मिलेगा। तो आप हमारे साथ बने रहिए, हम आपको बताएंगे कि होली पर पैसों की किल्लत से चाहते हैं छुटकारा तो करें ये उपाय। रोग का नाश होगा, ग्रह दोष से छुटकारा मिलेगा और सारी चीज़ आपकी ज़िंदगी में जो चाहिए सब मिलेगा। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको एक एक चीज़ बताएंगे। लेकिन उसके पहले हम आपको बताते हैं कि पैसों की किल्लत का सामना करते रहते हैं या फिर सैलरी आते ही झट से ख़त्म हो जाती है, तो हम आपको एक एक खास उपाय बताएंगे जिससे आपकी समस्याएं झट से दूर हो जाएगी, आपकी जो पैसे से जुड़ी जितनी भी समस्याएं हैं वो भी खत्म हो जाएगी। लेकिन उसके पहले हम चर्चा करते हैं कि होलिका दहन फाल्गुन महीने की शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को मनाई जाती है और होलिका दहन के अगले दिन रंगों के साथ होली खेली जाती है। होली की रात को किए गए उपाय बहुत कारगर सिद्ध माना जाता है, क्योंकि इस दिन भगवान विष्णु की शक्ति इस पृथ्वी पर सक्रिय होता है। ऐसा मानते हैं कि होली की पूजा मुख्यतः भगवान विष्णु को ध्यान में रखकर ही की जाती है। इस दिन ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का एक सौ आठ बार जप करते रहने से आपके ऊपर लक्ष्मी विष्णु की विशेष कृपा मिलती है, क्योंकि इस दिन भगवान विष्णु की जो एक शक्ति है वो इस पृथ्वी पर सक्रिय होती है। तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि होलिका दहन पर आप कैसे अपनी सभी परेशानी को दूर कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, होलिका दहन के दिन या शुभ मुहूर्त में सात गोमती चक्र लेकर जीवन की सभी परेशानियों दूर करने की प्रार्थना करें भगवान विष्णु से। प्रार्थना के बाद श्रद्धा और विश्वास के साथ गोमती चक्र होलिका दहन की अग्नि में डाल दें, आपकी सभी परेशानी दूर हो जाएगी। तो करना क्या है, होलिका दहन के समय सात गोमती चक्र लेकर जीवन की सभी परेशानियों की दूर होने की प्रार्थना भगवान विष्णु से करें और गोमती चक्र को होलिका दहन की अग्नि में डाल दें। इससे निश्चित रूप से आपकी जितनी सारी परेशानी होगी वो दूर हो जाएगी।
इसके साथ साथ हम बात करते हैं कि व्यापार या नौकरी में अगर आपको लाभ नहीं मिल रहा है तो इसके लिए आपको क्या खास उपाय करना है। देखिए, होलिका दहन के दिन शुभ मुहूर्त में 21 गोमती चक्र शिवलिंग पर चढ़ा दें। शिव की कृपा मिलेगी और व्यापार या नौकरी की परेशानी दूर हो जाएगी। अगर आपको सुख समृद्धि के लिए कोई उपाय करना है तो आपको होलिका दहन के दिन सरसों तेल की चौमुखी दीपक हनुमान जी के सामने जलाएं और सुख समृद्धि की प्रार्थना करें, आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होगी। तो सुख समृद्धि के लिए भगवान हनुमान की भी उपासना आप कर सकते हैं होलिका दहन के दिन। इसके साथ साथ होली पर पैसों की किल्लत से चाहते हैं छुटकारा तो क्या उपाय आपको करना है? अगर आपको हमेशा पैसे की किल्लत होती है तो आपको एक खास उपाय करना है। देखिए, अगर घर में पैसों की किल्लत का सामना करते रहते हैं या फिर सैलरी आते ही झट से खत्म हो जाती है तो टेंशन छोड़ दीजिए और आपको ये उपाय करना है, निश्चित रूप से आपकी पैसों से जुड़ी सारी समस्याएं दूर हो जाएगी। तो करना क्या है, होलिका दहन के दिन किए गए उपाय से व्यापार में तो लाभ होता ही है, साथ में जीवन में सफलता के रास्ते भी खुल जाते हैं। तो पैसों से जुड़ी समस्याओं को आपको कैसे दूर कर सकते हैं? अगर आपके जीवन में पैसों से जुड़ी समस्याएं कोई है तो उसको आप दूर करने के लिए क्या करना है, होलिका दहन के दिन पीले कपड़े में काली हल्दी, चांदी का एक सिक्का, ग्यारह गोमती चक्र, ग्यारह कौड़िया बांध करके एक सौ आठ बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करना है। इसके बाद होली के आग में चारों तरफ घूमना है आपको, कम से कम आप सात फेरे लगा लें होलिका दहन का। इसके बाद अपने व्यापार के जगह पर जहां आप पैसे रखते हैं वहां पर इन चीज़ों को रख दें, लेकिन ध्यान रखें ऐसा करते समय पीछे मुड़कर ना देखें और कोई आपको टोके भी नहीं। अगर आप ये उपाय सही ढंग से कर लेते हैं तो पैसों से जुड़ी जो भी समस्या आपकी ज़िंदगी में है सारी समस्या आपकी ज़िंदगी से दूर हो जाएगी। इसके साथ साथ हम बात करते हैं कि कैसे माँ लक्ष्मी की कृपा साल भर आपके ऊपर बनी रहेगी, कैसे आपको माँ लक्ष्मी की कृपा मिलती रहेगी सालों भर। देखिए, होलिका दहन के दिन पीले कपड़े में काली हल्दी और चांदी का एक सिक्का को बांधकर दुकान की गले में रख दें। साल भर माँ लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। इसके साथ साथ अगर आपका व्यापार मशीन से संबंधित है तो होलिका दहन के दिन गंगा जल में पिसी हुई काली हल्दी और केसर मिलाकर मशीन पर स्वास्तिक बनाएं, आपका व्यापार में वृद्धि होगा। अगर आपका व्यापार मशीन से संबंधित है तो निश्चित रूप से इसमें आपको वृद्धि होगा।
इसके साथ साथ हम आपको बताते हैं कि अगर किसी ने आपके विरुद्ध कोई टोटका कर रखा है तो क्या करना है। किसी ने आपके ऊपर नज़र लगा दिया है, कोई टोटका रख दिया है या कोई तंत्र बाधा उत्पन्न कर दिया है, तो इसके लिए आपको क्या करना है। इसके लिए आपको क्या करना है, अगर आपको लगता है किसी ने आपके विरुद्ध कोई टोटका कर रखा है तो होली की रात में जहां होलिका दहन होता है उस जगह पर एक गड्ढा खोदकर उसमें ग्यारह अभिमंत्रित कौड़ियां दबा दें। अगले दिन कौड़ियों को निकालकर अपने घर की मिट्टी के साथ नीले कपड़े में बांधकर बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। जो भी तंत्र क्रिया आप पर किसी ने की होगी वह नष्ट हो जाएगी। तो ये उपाय करने से आपके ऊपर जो भी तंत्र बाधा होगा या कोई टोटका का असर होगा वो खत्म हो जाएगा। इसके साथ साथ अगर आपके ऊपर कोई ग्रह दोष है तो इसको कैसे आप छुटकारा मिल सकता है इससे। देखिए, कुंडली में ग्रह दोष को शांत करने के लिए होली का समय शुभ होता है, क्योंकि होली वाले दिन सूर्य और चंद्रमा एक दूसरे के विपरीत होते हैं। होलिका दहन की राख जल में मिलाकर स्नान करने से कुंडली में चल रहे अशुभ ग्रह की दोष समाप्त हो जाती है। अगर आप ऐसा करेंगे तो निश्चित रूप से जितने भी अशुभ ग्रह आपके ज़िंदगी में है वो समाप्त हो जाएगा। इसके साथ साथ अगर आप चाहते हैं कि आपको रोग से छुटकारा मिल जाए, अगर आप लंबे समय से किसी रोग से ग्रसित हैं और उससे मुक्ति आपको नहीं मिल पा रही है, तो इसके लिए होली की रात को तुलसी की माला का एक सौ आठ बार जप करना है आपको। ऐसा करने से रोगों से मुक्ति मिल जाएगी। अब कोई भी मंत्र का जाप कर सकते हैं, जैसे ओम नमो भगवते वासुदेवाय, कम से कम इस मंत्र का तुलसी की माला से एक सौ आठ बार आप जाप कर लीजिए और भगवान से प्रार्थना कीजिए कि आपको रोग से मुक्ति मिल जाए। तो निश्चित रूप से आपको जो रोग है, आप जो जिस रोग से ग्रसित है वो आपका खत्म हो जाएगा। इसके साथ साथ ऐसा मानते हैं कि होली वाले दिन हनुमान जी को पांच लाल फूल चढ़ाने से भी आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। तो मैंने आज आपको बताया कि होलिका दहन के शुभ अवसर पर कैसे आप अपनी ज़िंदगी की समस्याओं को ख़त्म कर सकते हैं। आपके ऊपर कर्ज है, रोग है या जो भी समस्या आपके ज़िंदगी में है, उस समस्याओं को आप होलिका दहन के दिन निश्चित रूप से ख़त्म कर सकते हैं, क्योंकि उस दिन भगवान विष्णु का एक सक्रिय शक्ति इस पृथ्वी पर होता है और उस दिन का उपाय बहुत कारगर सिद्ध होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, ताकि होलिका दहन के दिन वो भी इस उपाय को करके अपने ज़िंदगी की समस्याओं को समाप्त कर सकते हैं, खत्म कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। हम अपने विद्वान दर्शकों को नमस्कार करते हैं। धन्यवाद।